Good morning, my dear students of fourth class. This is Vanisha, your teacher of English from Kalpana Chawla Vidyapeeth. How are you all? Hope you all are fine and healthy at your places. Today we will start chapter number 19 of grammar that is similes. Similes means similes का मीन्स होता है बेटे एक जैसा। जैसे हम किसी का कंपैरिजन करते हैं किसी चीज़ के साथ तो उसको बोला जाता है similies. जैसे संजीव है बेटा, छोटा सा बॉय है, ही ऑफन सेज, वो कई बार ऐसे बात करता है, my father is as strong as Superman, कि मेरे फादर जो है सुपरमैन की तरह स्ट्रॉन्ग हैं। वो कंपैरिजन करता रहता है चीज़ों का हमेशा। My mother is as beautiful as a fairy, कि मेरी मदर जो है परी की तरह सुंदर हैं। My sister sings like a nighting nightingale, कि मेरी जो सिस्टर है वो नाइटिंगेल एक स्पैरो का नेम है बेटा, उसकी तरह गाना गाती है। तो जब हम किसी भी अच्छी चीज़ से कंपैरिजन करते हैं किसी भी क्वालिटी का, उनको बोला जाता है similies. कि जब हम किसी भी क्वालिटी का, जैसे इसमें क्वालिटी है ना बेटा, स्ट्रॉन्ग क्वालिटी है, ब्यूटीफुल क्वालिटी है, और गाना गाना जो है नाइटिंगेल की तरह ये गाना जो गा रही है वो भी एक क्वालिटी है उसकी कि वो उसकी तरह इतना सुंदर गाना गाती है। जब हम क्वालिटीज़ का कंपैरिजन करते हैं किसी के भी साथ तो उनको बोला जाता है similes. Similes are the comparisons done between two things for certain similar qualities. कि similies क्या होती हैं बेटा, दो चीज़ों के बीच में कंपैरिजन होता है सिम एक जैसी क्वालिटीज़ को लेकर। जैसे बेटा ये सन है, सन कितना ब्राइट होता है, ब्राइट होता है ना सन, तो similies के एग्जाम्पल्स हम ऐसे दे सकते हैं, एज ब्राइट एज सन, की सन की तरह चमकीला, सन से ज़्यादा चमकीला तो कुछ है ही नहीं। एज स्मॉल एज माउस, की माउस की तरह छोटा। As tall as mountain, mountain की तरह लंबा। एज वाइट एज मिल्क और स्नो, कि मिल्क और स्नो वाइट होते हैं, उनके साथ कंपैरिजन कर सकते हैं। ब्लैक कोल होता है, कोल के साथ कंपैरिजन कर सकते हैं, कोयला जो होता है। एज बिजी एज बी, माना जाता है कि बी सबसे मधुमक्खी जो होती है बिजी होती है, तो उससे कंपैरिजन करना किसी भी बिजी इंसान का। या फिर हम कंपैरिजन इस तरह भी कर सकते हैं बेटे, जैसे कूल लाइक कुकुम्बर, कुकुम्बर की तरह ठंडा, कार्टून की तरह फनी, फोक्स की तरह क्लेवर, फेरी की तरह ब्यूटीफुल, रेनबो की तरह कलरफुल, बॉल की तरह राउंड, बॉल राउंड होती है ना देखो बेटे। तो इस तरह से जब हम क्वालिटीज़ का कंपैरिजन करते हो तो हम ऐसे वर्ड्स यूज़ करते हैं। अब एक्सरसाइज में बेटे देखेंगे कि किस तरह से हम इसको फील करते हैं। देखो बेटा, जैसे एज बिग एज हमारे को कंप्लीट करनी है similies को। एज बिग एज, बड़ा क्या होता है बेटा, एलिफेंट होता है, तो एलिफेंट लिख सकते हो। क्लियर क्या होता है, स्काई होता है। डार्क क्या होती है, नाइट होती है। कनिंग कौन होती है, फोक्स होती है। हार्ड क्या होती है, ब्रिक होती है, या कोकोनट भी लिख सकते हो, बाहर से हार्ड होता है ना।
सॉफ्ट क्या होती है? कॉटन होती है। रेड कलर का क्या होता है? ब्लड होता है। आपको लिखना है कि ये चीज़ें किस तरह की होती हैं, किन चीज़ों में ये क्वालिटीज़ होती हैं। अगली क्या है? वो विच होती है, जैसे हमने चैप्टर में भी पढ़ा था। चीयरफुल कौन होती है? स्पैरो होती है। डर्टी क्या होता है? डस्टबिन होता है। स्ट्रोंग आप किसकी तरह बन सकते हो? लोयन की तरह। स्वीट क्या होता है? हनी। बीटर कड़वी क्या होती है? मेडिसिन होती है। वाइट कलर का क्या होता है? मिल्क या स्नो। ब्लैक क्या होता है? कोल या हेयर भी लिख सकते हो आप। ग्रीन क्या होती हैं? लीव्स होती हैं। हैवी क्या होते हैं? स्टोन्स होते हैं या माउंटेन्स होते हैं, बड़े बड़े पत्थर जो होते हैं। लाइट क्या होता है? मतलब हल्का फीदर जो पंख, पक्षियों के पंख होते हैं। स्मॉल क्या होता है? माउस होता है। बिजी क्या होती है? बी होती है। तो इस तरह से कुछ ये similies हैं बेटे जो आके आप फिल कर सकते हो। अब आपको क्या करना है, ट्वेंटी ये दे रखे हैं, ट्वेंटी में से कोई भी टेन चूज करके आपको ऐसे सेंटेंसेस बनाने हैं। एक दो मैं आपको बताती हूँ, बाकी आप लोग बनाएंगे। अ वेल, अब वेल भी बहुत बड़ी होती है जो पानी में रहती है। A whale is as big as elephant. Okay, तो अब इसकी ये तो आपका वेल का हो गया। अब और आप क्या बना सकते हो? तो आप बना सकते हो my brother is strong like a lion, कि मेरा जो ब्रदर है वो लॉयन की तरह स्ट्रोंग है। तो इस तरह से बेटे आप किसी भी तरह से सेंटेंसेस बना सकते हो या आप खुद से बनाओगे। ओके बेटा, hope you understand. Thank you, bye bye.